Hello everyone, I hope आप लोग सभी अच्छे होंगे। जैसे कि आप लोग जानते हैं, पाकिस्तान बोलता कुछ और है, होता कुछ और है। ऐसा ही अभी कुछ हुआ है। हाल ही में पाकिस्तान में रहने वाले हिंदू परिवार Ashok के घर पर मुस्लिम समुदाय ने अटैक किया। खबर के अनुसार Ashok के पड़ोस में रहने वाली मुस्लिम महिला ने कुरान को जलाया, जिसके बाद उसने यह अफवाह फैलाई कि कुरान को Ashok ने जलाया है। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, वो मुस्लिम समुदाय के बहुत सारे लोगों ने उनके घर पे अटैक किया और ये बहुत बड़ी संख्या में वहाँ पर लोग थे, जिसका twitter पर अलग अलग लोगों ने ये वीडियो शेयर की। ये एक बहुत बड़ी जनसंख्या थी जहाँ पर एक परिवार को, हिंदू परिवार को उन लोगों ने घेरा। आप देख सकते हैं कितनी बड़ी जनसंख्या में मुस्लिम समुदाय ने Ashok के घर पर गए। तो ये कोई नॉर्मल नहीं था। जहाँ पर ये लोग बहुसंख्यक में हैं, वहाँ पर ये माइनॉरिटी को इस तरीके से ट्रीट करते हैं। बाकी आप समझ सकते हैं कि जहाँ पर हिंदू माइनॉरिटी में है या कोई और सा रिलीजन माइनॉरिटी में है तो वे किस तरीके से ट्रीट करते होंगे। और कुछ समय बाद वहाँ पर पुलिस आए, पुलिस ने इन सभी लोगों को वहाँ से हटाया। बट सोचने वाली बात यह है कि एक परिवार के लिए जो कि माइनॉरिटी में है एक कंट्री में, उस पर इतनी बड़ी संख्या में हमला करना क्या सही है? यह एक मजहबी कट्टरता दिखाते हैं जहाँ पर किसी प्रकार का गवर्नमेंट या कानून का कोई स्थान नहीं है। और प्रोपेगेंडा किस तरीके से फैलाया जाता है हमारे देश में, वो भी देख लीजिए।
कुरान केवल मुसलमानों के लिए पाक नहीं है, वो हिंदुओं के लिए भी पाक है। मेरा मानना है कि कोई भी सच्चा हिंदू कभी भी कुरान को नापाक नहीं कर सकता। तो मुझे बहुत दुख हुआ और आज पूरे दिल से अल्लाह ताला से इफ्तार के इस वक्त दुआ मांगते हैं।
जितनी बार बोल सकते हैं झूठ बोलो, किसी भी विषय पर बोलो तो सिर्फ और सिर्फ झूठ बोलो।